हेलो यूट्यूब व्यूवर्स, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं ESR क्यों बढ़ता है, कौन-कौन सी ऐसी conditions हैं जिसमें ESR बढ़ जाता है। देखिए, ESR का मतलब होता है erythrocyte sedimentation rate. अगर हम आपका ब्लड को एक ESR tube में एक घंटे के लिए रखते हैं तो एक घंटे में कितने मिलीमीटर्स तक आपके जो आरबीसीज हैं या red blood cells हैं सेटल होकर गिर जाते हैं नीचे, तो उसको हम ESR कहते हैं। तो ये इससे हमें कई conditions पता चल जाती हैं कि क्या-क्या हो सकता है। तो ESR जो है बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक टेस्ट नहीं है, इसको हम यूजुअली डायग्नोसिस के लिए यूज़ नहीं करते हैं, बट हाँ, इससे हमें ये पता चल जाता है कि कोई ना कोई ऑर्गेनिक डिजीज़ आपके body में बन रही है और हमें फर्दर चेकअप की ज़रूरत है। तो ESR को यूजुअली हम, अ, डिजीज़ को मॉनिटर करने के लिए करते हैं, जैसे कि रूमेटॉइड arthritis है या ट्यूबरकुलोसिस है या टीबी, इन तरह की बीमारियों को हम मॉनिटर करने के लिए करते हैं। हम ट्रीटमेंट देते हैं और फिर ESR चेक करते हैं कि, अ, ट्रीटमेंट काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। मतलब कि अगर हम ट्रीटमेंट चला रहे हैं तो ESR घट रहा है या नहीं घट रहा है, मतलब कि body की inflammation जो है वो कम हो रही है या नहीं हो रही है। तो डिजीज़ मॉनिटरिंग में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है ESR का। इसके अलावा टेम्पोरल आर्टराइटिस और पॉलीमायल्जिया रूमेटिका, ये दो ऐसी कंडीशन है जिसको हम diagnose करने के लिए, अ, ESR करते हैं। तो ये इन दो ऐसी conditions हैं जिसमें ESR diagnostic होता है और इसकी डायग्नोस्टिक इंपॉर्टेंस है। मतलब कि कहीं ना कहीं आपके body में inflammation है, कोई ना कोई डैमेज कहीं ना कहीं हो रहा है, तो एक हमें वेग या रफ आइडिया मिल जाता है कि क्या प्रॉब्लम हो सकती है और हमें उसके आगे वर्कअप कराने की ज़रूरत है। तो कौन-कौन सी ऐसी conditions हैं जिसमें आपका ESR बढ़ जाता है? तो सबसे पहले है infections. तो जितने भी तरह के infections हैं यूजुअली उसमें, अ, बढ़ जाता है, बट जो सबसे कॉमन infections हैं जैसे कि ट्यूबरकुलोसिस, अगर आपको टीबी है तो ये आपका ESR बढ़ जाता है। इसके अलावा वायरल हेपेटाइटिस अगर आपको हो गया है, अगर आपके लीवर में इन्फेक्शन है, अ, या inflammation है तो उसकी वजह से भी आपका ESR बढ़ जाता है। और अगर आपकी हड्डियों में इन्फेक्शन हो गया है जिसको हम ऑस्टियोमाइलाइटिस कहते हैं तो इसमें भी आपका ESR बढ़ जाता है। इसके अलावा रूमेटिक फीवर होता है जिसमें आपके जो हार्ट के वॉल्स हैं वो इन्वॉल्व हो जाते हैं, तो उसमें भी आपका ESR बढ़ जाता है। अगर आपको बैक्टीरियल एंडोकार्डाइटिस है या बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से आपके हार्ट में inflammation हो जाती है तो उसमें भी आपका ESR बढ़ जाता है। इसके अलावा, अ, अगर आपको सेप्टिक arthritis हो गया है, आपकी जो बोन्स में कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया है उसकी वजह से भी तो बढ़ सकता है। यूजुअली infections में ESR बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ता है, थोड़ा माइल्ड टू मॉडरेट रेज होता है ESR। दूसरी इंपॉर्टेंट conditions है इन्फ्लेमेटरी conditions या autoimmune inflammatory condition जिसमें आपका ESR बढ़ जाता है। एसएलई, अ, जिसको हम सिस्टमिक ल्यूपस एरिथ्रोमेटोसिस कहते हैं, इसमें आपको स्किन में रैशेस भी हो सकते हैं, आपको यहाँ चीक्स पे बटरफ्लाई रैश भी मिलता है। इसके अलावा एसएलई में आपको, अ, जोड़ों में दर्द भी हो सकता है, आपकी किडनीज इन्वॉल्व हो सकती हैं, आपका हार्ट भी इन्वॉल्व हो सकता है। तो एसएलई में आपका ESR बढ़ सकता है। इसके अलावा रूमेटॉइड arthritis है जिसमें आपके, अ, जोड़ों में दर्द होता है, सुबह सुबह जब आप सो के उठते हैं तो आपकी हड्डियों में बहुत स्टिफनेस रहती है, बहुत सी अकड़ी सी रहती हैं और आपको बहुत सीवियर पेन होता है, तो रूमेटॉइड arthritis में भी आपका ESR बढ़ा रहता है। इसके अलावा टेम्पोरल आर्टराइटिस एक कंडीशन होती है, उसमें भी ESR आपका बढ़ा रहता है और टेम्पोरल आर्टराइटिस में इवन, अ, डायग्नोस्टिक भी होता है। इसके अलावा एक कंडीशन होती है पॉलीमायल्जिया रूमेटिका जिसमें भी आपको ESR बहुत ज़्यादा रेज्ड होता है। तो टेम्पोरल arthritis और पॉलीमाइल्जिया रोमेटिका ऐसी कंडीशन है जिसमें ESR आपका बहुत ज़्यादा बड़ा होता है, इवन मोर देन हंड्रेड तक हो सकता है। इसके अलावा कुछ कैंसरस conditions हैं, कुछ कैंसर्स हैं या कुछ ट्यूमर्स हैं जिसमें भी आपका ESR बहुत ज़्यादा बढ़ा होता है, जैसे कि मल्टीपल माइलोमा में बढ़ा होता है आपका ESR, हॉजकिंस लिम्फोमा में। ये ऐसी conditions हैं। ये हॉजकिंस लिम्फोमा आपके जो लिम्फ नोड होते हैं उसका ये एक तरह का ट्यूमर होता है या cancer होता है, इसमें आपका ESR बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। मल्टीपल माइलोमा में आपकी जो बोन्स हैं वो इन्वॉल्व हो जाती हैं, तो बोन मैरो में इन्वॉल्वमेंट होता है, तो उसमें भी आपका ESR बहुत ज़्यादा बढ़ा होता है। अगर आपको anemia है, आपको खून की कमी है, तो भी आपका ESR यूजुअली बढ़ा होता है। बट कुछ ऐसी conditions होती हैं जहाँ पे ESR आपका मोर देन हंड्रेड, इवन हंड्रेड से भी ज़्यादा हो जाता है। तो कौन कौन सी ऐसी conditions हैं? उसमें मल्टीपल माइलोमा हो सकता है, उसमें कोई मेटास्टैटिक डिजीज़ या कोई cancer हो गया जो आपको ओरिजिनली कहीं और था और कहीं और जाके वो पहुंच गया हो, उस तरह का कोई cancer है, उसमें भी ESR हंड्रेड से ज़्यादा हो सकता है। रूमेटॉइड arthritis में हंड्रेड से ज़्यादा हो सकता है। Polymyalgia rheumatica and temporal arteritis, ये ऐसी conditions हैं जिसमें ESR बहुत ज़्यादा बड़ा होता है, इवन मोर देन हंड्रेड हो सकता है। अब हम बात कर लेते हैं नॉर्मल रेंज की। तो ESR अगर हम वेस्टरग्रेन मेथड से करते हैं तो बच्चों में जो इसकी नॉर्मल रेंज है वो zero to ten millimetre in one hour है, और अडल्ट्स में मेल और फीमेल्स में अलग वैल्यूज़ हैं। मेल्स में zero to fifteen millimetre per hour normal value है और फीमेल्स में zero to twenty millimetre per hour ये फीमेल्स में ये नॉर्मल वैल्यूज़ हैं। और बच्चों में हमने बताया zero to ten millimetre per hour ये नॉर्मल वैल्यूज़ हैं अगर आप वेस्टरग्रेन मेथड से करते हैं ESR तो। तो ये वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए ताकि इस तरह के वीडियोज़ से हम ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकें।